जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। ऋषि सुनक, जो कि इस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनने की दौड़ में सबसे आगे चल रहे हैं। हालाँकि पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन की तरफ से उनको थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस ज़रूर देखने के लिए मिल रहा है, लेकिन उनकी लोकप्रियता जिस प्रकार की है उसको देखते हुए लग नहीं रहा कि वो पीएम नहीं बन पाएंगे, बल्कि वो पीएम ज़रूर बनेंगे। ऐसे में अभी कुछ दिनों पहले ही उनका हिंदुत्ववादी होने के ऊपर एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था। साथ ही साथ ये बात भी निकल कर सामने आई थी कि जब पिछली बार उन्होंने शपथ ग्रहण करी थी तब भी उन्होंने भागवत गीता के ऊपर हाथ रखकर शपथ ली थी। इसके अलावा अब उन्होंने अपने जो उनको जो उनका चुनाव चल रहा है उसके प्रचार प्रसार के समय में जो बयान उन्होंने चीन को लेकर दिया है वो बयान वाकई में शी जिनपिंग को बिल्कुल पसंद नहीं आया और ख़ास तौर पर जिस तरह के हालात इस समय China में बने हुए हैं, जबकि वहाँ की जनता ही उनकी सरकार के विरोध में उतर आई है, तो आप खुद ही समझते हैं कि शी जिनपिंग के लिए ये बयान बिल्कुल भी ठीक नहीं है। सीधे तौर पर ऋषि सुनक ने चेतावनी दे दी है चीन को कि अगर वो प्रधानमंत्री बने तो चीन के लिए बिल ज़रूर पास करेंगे, क्योंकि वो दुनिया के लिए खतरा बनता जा रहा है। ये चीज़ें उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कही। आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आने वाले समय में अगर ऋषि सुनक ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनते हैं तो China के लिए ब्रिटेन का रुख कैसा होगा। ब्रिटेन में प्रधानमंत्री पद की रेस में सबसे आगे माने जा रहे भारतीय मूल के ऋषि सुनक ने चीन पर अपना रुख साफ कर दिया है। सुनक ने कहा कि बिल्कुल साफ हो चुका है कि चीन हमारे देश और दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा है। अगर मैं प्रधानमंत्री बनता हूं तो पहले दिन से चीन के खिलाफ सख्त कदम उठाए जाएंगे। ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री का नाम पाँच सितंबर को घोषित होगा। सुनक के अलावा लिज ट्रेस पीएम पद की दौड़ में हैं। पहली रेस में आठ कैंडिडेट थे। पांच राउंड की संसदों की वोटिंग के बाद ये दो नाम ही बचे हैं। अब पार्टी के करीब दो लाख मेंबर्स बैलेट वोटिंग से पीएम के नाम का चुनाव करेंगे। अगर बात करें सुनक की चीन पर सख्त क्यों है, तो देखिए कुछ दिन पहले सुनक को चैलेंज कर रही लिज ट्रेस ने उन पर गंभीर आरोप लगाए थे। लिज ने कहा था कि चीन और रूस पर ऋषि का रुख बहुत नर्म नजर आता है, ये हम पहले भी देख चुके हैं। खास बात यह है कि चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने भी सुनक की काफ़ी तारीफ करी थी। इतना ही नहीं, अखबार ने तो सुनक को ब्रिटिश पीएम की रेस में इकलौता कैंडिडेट तक करार दे दिया था। लेकिन अब बात करें कि ऋषि ने इसके ऊपर क्या कहा है, तो फाइनल वोटिंग कंजर्वेटिव पार्टी के मेंबर्स को करनी है। ट्रस के बयानों से इन मेंबर्स में ये संकेत जा सकता है कि सुनक चीन और रूस पर नर्म रवैया अख्तियार कर रहे हैं और यही वजह है कि सुनक ने रविवार और सोमवार को ड्रैगन के खिलाफ काफ़ी तल्ख जुबान इस्तेमाल करी। ब्रिटेन के इस पूर्व वित्त मंत्री ने कहा कि चीन न सिर्फ ब्रिटेन बल्कि पूरी दुनिया की सुरक्षा के लिए सबसे बड़ा खतरा है। अगर मैं प्रधानमंत्री बना तो पहले दिन ही चीन पर चली आ रही पॉलिसी को बदल दूंगा। सुनक के मुताबिक ब्रिटेन में चल रहे चीन के तमाम कन्फ्यूशियस एजुकेशन इंस्टीट्यूट बंद किए जाएंगे। इंटेलिजेंस एजेंसी एम आई फाइव से कहा जाएगा कि वो हर लेवल पर चीन की जासूसी को और भी ज़्यादा सख्त कर दे। इसके अलावा सुनक ने चीन के Belt and Road Initiative plan को गरीब और विकासशील देशों के खिलाफ साजिश बताया और कहा कि चीन इस तरह से साजिश रचता है कि विकासशील देश उसके कर्ज के जाल में फंस जाते हैं। ये कर्ज कभी लौटाया भी नहीं जा सकता। उइगर मुस्लिमों के मुद्दे पर कंजर्वेटिव सांसद ने कहा कि शिंजियांग, हांगकांग या फिर कोई दूसरा हिस्सा, चीन अपने लोगों को गिरफ्तार करके उनको टॉर्चर करता है। वो ग्लोबल इकोनॉमी को तबाह करने में जुटा हुआ है।
ऋषि ने कहा कि बहुत हो चुका है। ब्रिटेन और पश्चिमी देश आंखें बंद करके चीनी नेताओं को रेड कारपेट वेलकम देते थे, लेकिन अब ये सब नहीं चलेगा। मैं पहले दिन से ही ड्रैगन के खिलाफ बहुत सख्त कदम उठाऊंगा। वहीं पूर्व चांसलर ने कहा कि वो हमारी तकनीक की चोरी कर रहे हैं और हमारे विश्वविद्यालयों में घुसपैठ कर रहे हैं और विदेशों में वे अपना तेल खरीद कर और ताइवान सहित अपने पड़ोसियों को धमकाने की कोशिश करके यूक्रेन पर पुतिन के फांसीवाद आक्रमण को बढ़ावा दे रहे हैं। गार्जियन के अनुसार सुनक विकासशील देशों को दुर्गम ऋण के साथ परेशान करने और अपनी संपत्ति को जब्त करने या फिर उनके सिर पर एक राजनयिक बंदूक रखने के साथ साथ शिनजियांग और हांगकांग में अपने स्वयं के नागरिकों को प्रताड़ित करने, हिरासत में लेने और उन्हें प्रेरित करने के लिए चीनी सरकार की आलोचना कर रहे हैं। हालांकि बोरिस जॉनसन को बदलने के लिए लड़ाई में नवीनतम मोर्चे से तुरंत ट्रस समर्थकों का पुनर्मूल्यांकन देखा। इसी बीच कंजर्वेटिव पार्टी के पूर्व नेता इयान डंकन स्मिथ ने कहा कि घोषणा पाखंड जैसी है, क्योंकि सुनक दो साल ट्रेजरी चांसलर थे। उन्होंने कड़ी मेहनत करके चीन के साथ एक आर्थिक सौदा किया था। द गार्जियन ने बताया कि स्मिथ पिछले साल से चीन की प्रतिबंधित सूची में है। सुनक के हस्तक्षेप से बीजिंग के साथ संबंधों में और भी ज़्यादा तनाव का खतरा होने की तैयारी है। इससे पहले एक चीन के ग्लोबल टाइम्स अखबार ने एक रिपोर्ट में कहा था कि ब्रिटेन को बीजिंग के नए नेता के तहत द्विपक्षीय संबंधों में अमूलचूल परिवर्तन की उम्मीद नहीं थी, फिर भी उसे उम्मीद है कि दोनों पक्ष संबंधों में सुधार कर सकते हैं। तो इसने कहा कि सुनक का चीन के साथ संतुलन संबंधित विकसित करने का व्यवहारिक दृष्टिकोण था। मौजूदा सरकार ने हांगकांग में नागरिक स्वतंत्रता पर कार्रवाई को लेकर शी जिनपिंग के प्रशासन के खिलाफ सख्त रुख अपनाया है, जिसमें एक प्रतिबंधात्मक राष्ट्रीय सुरक्षा कानून और पूर्व ब्रिटिश उपनिवेश में चुनावी सुधार शामिल है। शिनजियांग क्षेत्र में उइगरों के साथ चीन के व्यवहार को लेकर परस्पर प्रतिबंध लगाए गए हैं और वैसे भी ये जो पूरा मामला है चीन के उइगर को लेकर, इसमें तो उसकी देश भर में बार बार आलोचना होती रहती है, तो ऐसा नहीं है कि ये कोई मामला नया मामला है। ऐसे में ऋषि सुनक को चीन के खिलाफ ये बयानबाजी कितना फ़ायदा पहुंचाएगी, ये तो आने वाले समय पता चल ही जाएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। यदि आप लोगों को कुछ कहना तो comment सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। जय हिंद, जय भारत।